Hello friends, welcome to Manzil. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन जो शायद हर स्टूडेंट को ऐसी कंफ्यूजन क्रिएट करता है अबाउट PTE को लेकर, एंड वो है क्या Canada में PTE अलाउड है या नहीं है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि Canada में अगर PTE अलाउड है तो वो नॉन एसडीएस कैटेगरी में कंसिडर किया जाता है। चाहे पीछे से ये ट्रेंड चला था कि जो PTE वाले स्कोर थे वो रिवाइज शुरू हो गए थे like 60, 65, 70 to 80, but still it is counting in non SDS category. अब अगर मैं बात करूं कि अगर ये नॉन एसडीएस कैटेगरी में फ़ाइल लगती है, अगर आपने PTE करते हो, चाहे आप 60 मार्क्स लीजिए, चाहे 70, चाहे 75, इन शॉर्ट कितने मर्जी अच्छे मार्क्स ले लीजिए, आपकी वो जो फाइल है नॉन एसडीएस कैटेगरी में लगती है, तो उसका रिजल्ट कैसे आता है, पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा, तो आज मैं उसके बारे में आपके साथ बात करने वाली हूँ। तो सबसे पहले ये कंपैरिजन क्वेश्चन आता है कि क्या PTE या फिर IELTS कंपैरेटिव है, एक दूसरे से कंपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ कि जो PTE में आप 75 मार्क्स ऑब्टेन करते हैं वो कंपेयर किए जाते हैं विद रिस्पेक्ट टू IELTS के साथ, वो भी 5.5 बैंड के साथ। इस बात को समझने की ज़रूरत है कि जिस IELTS में आप 5.5 लेते हो, ऑन the other hand अगर आप PTE में 75 तक का भी स्कोर जो है ऑब्टेन करते हो तो वो दोनों जो है वो सेम कंपैरिजन किया जाता है, मतलब दोनों की जो फाइल है वो नॉन एसडीएस कैटेगरी में लगाई जाती है। अब ये जो मिथ था कि पहले क्या होता था कि जो हमारी फ़ाइल होती थी, PTE की फ़ाइल होती थी, वो कई एजेंट्स जो हैं एसडीएस कैटेगरी में लगा देते थे, और ये एक एविडेंटल प्रूफ है कि जो फाइल्स हमारे एसडीएस कैटेगरी में लगती थी उनके वीज़े आते थे। बट पीछे से ये क्लियर कर दिया गया एम्बेसी की तरफ से कि जितनी भी फाइल लगेंगी PTE के अंडर तो वो नॉन एसडीएस कैटेगरी में ही लगेगी। तो अगर ये एसडीएस कैटेगरी में लगाने की कोशिश की गई थी जब, उसके बाद ये कहने के बाद तो बहुत सारे जो रिफ्यूज़ल्स हैं वो देखने को मिली थी। अब यहाँ पे बात आती है कि अगर PTE नॉन एसडीएस करना है तो इसके साथ मैं IELTS के साथ कैसे कंपेयर करूं। जैसे मैंने आपको कहा था कि अगर आपकी IELTS में 5.5 है और PTE में 75 मार्क्स हैं तो ये दोनों सेम कंपेयर किए जाते हैं, बट इन दोनों में अब फ़र्क क्या है। फिर यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या IELTS की जाए या PTE की जाए। तो यहाँ आपको मैं आपको बताती हूँ कि जो IELTS में आपके एक या दो मॉड्यूल में 5.5 होते हैं तो वो नॉन एसडीएस में कंसिडर होती है, और उससे एक वीक प्रोफाइल कहा जाता है। और जो वीक प्रोफाइल होती है और मोस्ट ऑफन ये देखने को मिलता है कि उसकी जो सक्सेस रेट है वो बहुत कम होती है, कि जितनी भी फाइल लगा लो उसकी जो वीज़ा रेट है, चाहे कितना मर्जी कह लो कि एस डी एस में अगर आप IELTS के साथ 5.5 लगाते हो तो उसमें रेयरेस्ट चांस होता है कि आपकी फाइल्स अच्छे तरीके से आकर ओरिएंट होकर आपकी जो है वीज़ा आ जाता है। तो अगर मैं इसे बात करूं on the other hand PTE के साथ, तो PTE में चाहे आपके 65 है, 80, 75 जितने भी हैं, तो वो जो है वो भी नॉन एसडीएस कैटेगरी में आता है। बट इसमें डिफरेंस ये है कि ये नॉन एसडीएस कैटेगरी में आपकी रिफ्यूज़ल चांसेस बहुत कम है, क्योंकि PTE में सक्सेस रेट बहुत ज़्यादा है। अब ये कंसिडर करने की बात है कि अगर PTE नॉन एसडीएस है तो क्या इसमें कॉलेजेस में कोई फ़र्क पड़ता है? इट डजेंट मैटर कि एसडीएस है या नॉन एसडीएस है। वैसे भी PTE में अगर आप इतना ऑब्टेन कर रहे हो तो उसमें एक एम्बेसी पर्सन को यही क्लियर हो रहा है कि चाहे आपके इतने मार्क्स है, चाहे आपका कॉलेज नॉन एसडीएस में आता है, बट आपकी जो प्रोफे जो लैंग्वेज है, इंग्लिश लैंग्वेज की जो प्रोफिशेंसी है वो बहुत अच्छी है, इसलिए आपको वो जो है वीज़ा सक्सेस रेट बहुत अच्छा आता है, रिफ्यूज़ल्स के कारण बहुत कम आते हैं। But on the other hand अगर IELTS में 5.5 लेते हो तो उसमें ये क्लियर होता है कि बच्चे के जो बैंड्स हैं वही 5.5 है, तो इसकी जो इंग्लिश प्रोफिशेंसी है वो इतनी अच्छी नहीं है ऑन दी, अगर मैं कंपेयर करूँ PTE के साथ, तो इसमें PTE और IELTS का ये फ़र्क आता है। और एक बात और कि अगर मैं इन दोनों की कंपैरिजन करूँ तो कोई वैलिड रीज़न नहीं है, क्योंकि हम सिर्फ इसे कंपेयर कर रहे हैं दोनों को कि इनमें फ़ाइल लगाने का मतलब है नॉन एसडीएस कॉलेजेस में आपको एडमिशन मिलना। बट ये बात समझने की है कि वहाँ पे आपके बैंड्स 5.5 है, यहाँ पे आपका स्कोर बहुत अच्छा है, बट ये नॉन एसडीएस में अगर कंसिडर हो रहा है तो नॉन एसडीएस का ये मतलब नहीं होता कि आपके सिर्फ बैंड 5.5 है, उसका ये मतलब भी होता है कि आपके जो डॉक्यूमेंट है उसमें से कुछ ना कोई डॉक्यूमेंटेशन जो है वो मिस है, आपने प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं लगाए या फिर आपने पूरी फ़ीस नहीं पे की। तो जिस कॉलेजेस में आप पूरी फ़ीस नहीं पे करते हो, जो आप अपनी डॉक्यूमेंट्स में पहले ही एसओपी में लिख देते हो कि ये ये हमारा सिस्टम है तो हम इतनी ही पे कर पा रहे हैं, जो भी इनके एजेंडाज होते हैं, तो फीस पूरी एक साल की नहीं भरना भी नॉन एसडीएस में ही फाइल लगना कंसिडर होता है। सो इट डजेंट मीन कि आपके जो 5.5 है तो इसलिए आपकी जो फाइल है वो नॉन एसडीएस में क्रिएट हो रही है। एंड एक बात और, अगर आपने PTE में आ, लेकर अपने जो है बैंड्स लेने हैं तो एक बात का आप ध्यान रखना कि आपके PTE में बहुत अच्छा स्कोर होना चाहिए तो आपकी जो है फ़ाइल लगेगी। जैसे मैंने कहा कि 65, 70, 75, 80, 85, 90 अगर ये स्कोर आता है तो आपकी फ़ाइल लगती है नॉन एस टी एस में। इन अदर केस अगर मैं सोचूं कि अगर आपके PTE में ही स्कोर कम आता है तो पहले ही ये नॉन एस टी एस में कंसीडर होता है जो ये लर्निंग टेस्ट है हमारा। तो अगर इसमें भी आप मार्क्स कम लेते हो तो आपकी रिफ्यूज़ल पक्की ही पक्की है। तो अपना टाइम और मनी मत वेस्ट करना, तो अपना इम्प्रूवमेंट करना, रिवाइज़ करना अपना ये टेस्ट, चाहे वो आप PTE में करो या IELTS में करो। और यहाँ पे जाते जाते मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि जो ये हमारे इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट्स होते हैं, चाहे वो IELTS है चाहे PTE है, इसमें हमारा मतलब होता है फ़ाइल लगाना। इट डजेंट मीन कि अगर हम कहीं एस डी एस है या नॉन एस डी एस है, क्योंकि कई एजेंट ये भी कहते हैं कि अगर आपके 5.5 बैंड है तो आप आपकी जो फ़ाइल है वो नॉन एस डी एस में लगेगी, तो इससे अच्छा आप इम्प्रूव कर लो। तो ये बात मैं तब कंसिडर करवाती हूँ जब आपका जो है फ़ाइल IELTS में इतना कम लगे हो। अगर आपकी IELTS में है तो आप इम्प्रूव करना, बट अगर आपकी PTE में ये स्कोर लगा के नॉन एस टी एस में लग रहा है तो इम्प्रूव करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि PTE में एस टी एस और नॉन एस टी एस का कोई फ़र्क नहीं है ज़्यादा। सो आई होप ये वीडियो आपको बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी होगी एंड इसी तरह की वीडियोज़ एंड इन्फॉर्मेशन देखने के लिए इस चैनल के साथ बने रहें। Thank you.